सर्दियां शुरू होते ही सबकी फरमाइशें आ जाती हैं कि गुड़ की बर्फी बना ले जाएं। हम इन्हें गुड़ की पंजीरी भी कहते हैं, गुड़ की बर्फी भी कह सकते हैं और आपके यहाँ क्या कहते हैं वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज हम बना रहे हैं गुड़ की पंजीरी, जो बहुत ही टेस्टी है और बहुत ही हेल्दी होती है, क्योंकि गुड़ बहुत हेल्दी होता है। इसे बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच जो है देसी घी का यूज़ किया है और इसे क्योंकि सर्दियां हैं थोड़ा सा जो घी है वो जम जाता है। और मैंने थोड़े से बादाम लिए हैं और बादामों को मैंने अच्छे से भून लिया है और भूनने के बाद हम इसे निकाल लेंगे। और बादाम के साथ हम थोड़ी सी इसमें काजू भी ऐड करने वाले हैं और काजू भी मैंने उतने ही लिए जितने कि मैंने बादाम लिए थे और हम इन्हें भी अच्छे से भून लेंगे और भून कर इन्हें भी निकाल लेंगे, क्योंकि बिना मूंगफली की गिरी के जो हमारी गुड़ की पंजीरी है वो कंप्लीट ही नहीं होती। तो इसलिए हम इसमें एक पूरी कटोरी मूंगफली ले लेंगे और इन्हें भी हम भून लेंगे। हमने कच्ची मूंगफली का यूज़ किया है क्योंकि मुझे इन्हें देसी घी में भूनना था और भूनने में जो इनका टेस्ट है वो, वो पंजीरी में बहुत ही अच्छा आता है। और हमने एक ही एक कटोरी नाप कर जो है रागी का आटा लिया है और रागी का आटा हम इसमें यूज़ कर रहे हैं। रागी का आटा बहुत ही अच्छा और हेल्दी भी होता है और विंटर सीजन में बहुत ही अच्छे से इसका उपयोग जो है हम लोग करते हैं। आप चाहे तो इसकी जगह गेहूं का आटा भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं GLUTEN FREE बना रही हूँ तो इसलिए मैंने इसमें रागी का आटा ऐड किया है। अब मैंने काजू और जो बादाम थे उनको मैंने ग्राइंड कर लिया है। आप चाहे तो इन्हें कूट भी सकते हैं या इस तरीके से भी कर सकते हैं। और मैंने मूंगफलियों का जो छिलका है वो निकाल लिया था, थोड़ा बहुत छिलका रह जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए मैंने इस तरीके से निकाल लिया था। और अब हम एक कढ़ाई में थोड़ा सा पानी डालेंगे। मैंने आधी कटोरी पानी लिया था, उसमें से भी बचा लिया। और इतना मैंने इसमें जो गुड़ लिया है वो 200 ग्राम के करीब गुड़ लिया है, जिसको मैंने पहले से अच्छे से फोड़ के रखा था। और अब इसको हम गुड़ को गर्म थोड़े से पानी में मेल्ट कर लेंगे। मेल्ट करने के बाद हमें कम से कम पाँच ही मिनट इसको ठीक से पकाना है। पाँच मिनट से भी मतलब पूरा पाँच मिनट भी नहीं पक पाता, उससे पहले ही हमारा जो गुड़ है वो अपनी फॉर्म में आ जाता है जब हम इसमें बाकी चीजें ऐड करते हैं। देखिए जो गुड़ है वो अच्छे से मेल्ट हो गया है और देखिए उसमें इस तरह से झाग आने लगता है। तो जो चीजें हमें इसमें ऐड करनी है वो हम इसमें अब डाल देंगे। तो सबसे पहले मैंने इसमें जो काजू बादाम थे वो ऐड कर दिए हैं, मूंगफली की गिरी जो है वो भी इसमें ऐड कर दी है, लेकिन मैंने इसमें से थोड़ी थोड़ी जो चीजें हैं वो बचा ली थी और थोड़ी सी क्योंकि चीजें हम इसमें ऊपर से डेकोरेशन करने में हमारे काम आएंगी। तो अब हम जो मैंने नारियल का बरूदा भी तैयार करके रखा था वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। ये मैंने फ्रेश नारियल का जो बरूदा है वो इसमें ऐड किया है। और अब इसमें हम रागी का आटा जो है थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और थोड़ा-थोड़ा इसके अंदर ऐड करेंगे। मतलब इसे लगातार एक साथ आटा नहीं डालना है आपको, थोड़ा-थोड़ा डालिए और अच्छे से उसको मिक्स करते रहिए। इससे जो आटा है वो अच्छे से इस गुड़ की पात में मिक्स हो जाता है और जो हमारी पंजीरी है वो बहुत ही सॉफ्ट भी बनती है और खाने में जो उनका टेस्ट आता है वो बहुत ही बढ़िया आता है। अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तब तक हम अपनी प्लेट तैयार कर लेते हैं। उसमें हमने देसी घी लगाकर अच्छे से फैला लिया है और अब हम पात को अच्छे से इस तरीके से मतलब मिक्स करेंगे और यहाँ पे हमें पता लग जाता है कि अब ये जमने के लिए रेडी है और अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे और अच्छे से इसे फैला लेंगे। देखिए अच्छे से इसे फैलाना है, आप अगर थोड़ा गर्म लगे तो चम्मच की हेल्प से फैला सकते हैं। और उसके बाद हमने जो बाकी बचे हुए काजू बादाम और मूंगफली गिरी रखी थी उन्हें ऊपर से अच्छे से फैला लेंगे और जो नारियल का बरूदा है उसे भी हम अच्छे से फैला लेंगे और हल्के हाथ से टैप करेंगे और इसे जमने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। जब ये अच्छे से हल जम जाए तो हम इसी की बर्फियां काट लेंगे।